नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel I S P S academy में। और हम लोग पॉइंटर बुक की सीरीज़ में कवर कर रहे हैं मॉडर्न हिस्ट्री। तो उसमें आज का जो हमारा चैप्टर है, तो आज हम लोग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन देखते हैं कि अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल को शामिल किया गया था। तो जो राइफल शामिल हुई थी, आपको डेट पूछी गई थी क्वेश्चन में, तो ये दिसंबर अठारह सौ छप्पन में शामिल उसको कर लिया गया था। भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तात्कालिक कारण क्या था? तो था कि अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप करना। मंगल पांडे की घटना हुई थी कहाँ पर? बैरकपुर में हुई थी। मंगल पांडे सिपाही थे, कहाँ के थे? चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के ये सिपाही थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने जो है साहब ए आलम बहादुर का खिताब किसको दिया था? तो उनके जो सेनापति थे वक्त खान, उनको दिया था। अठारह सौ सत्तावन क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? तो ब्रिटिश साम्राज्य की जो नीतियाँ थीं तो उनके ही द्वारा ये क्रांति हुई थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ कहाँ से हुआ था? तो मेरठ से हुआ था। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना क्या थी? तो मेरठ की तीसरी कैवेलरी रेजिमेंट के सैनिकों के द्वारा चर्बी युक्त कारतूसों को छूने से इनकार कर दिया गया था। और अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक की बात करें तो क्या था? कमल और रोटी। अठारह सौ सत्तावन के संग्राम के झांसी, मेरठ, दिल्ली तथा कानपुर केंद्रों में से सबसे पहले अंग्रेजों ने पुनः अधिकृत किसको किया था? तो दिल्ली में, दिल्ली को सबसे पहले पुनः जीता था। अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली कहाँ पर है? तो ये है वाराणसी में। अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? खान बहादुर ने किया था। महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि स्थित है कहाँ पर? ग्वालियर में। रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में किसका सामना करना पड़ा था? तो ह्यूरोज का सामना करना पड़ा था। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लखनऊ में किसके नेतृत्व में हुआ था? तो बेगम हजरत महल के नेतृत्व में। वह महिला जिन्होंने अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया, बेगम हजरत महल। इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता कौन थे? मौलवी लियाकत अली। और अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष में भाग लेने वाली सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या कहाँ से थी? तो अवध से थी। नाना साहब के कमांडर इन चीफ थे तो कौन थे? तात्या टोपे थे। अजीमुल्ला खां सलाहकार थे तो किसके थे? नाना साहब के सलाहकार थे अजीमुल्ला। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में नाना साहब, कुंवर सिंह, खान बहादुर खान तथा तात्या टोपे में से वह जिसे उसके मित्रों ने धोखा दिया तथा जिसे अंग्रेजों के द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया था, तो तात्या टोपे से संबंधित ये इंफॉर्मेशन है। अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारियों में वह क्रांतिकारी जिसका वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था, तो किसका नाम था? तात्या टोपे का। कुंवर सिंह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के एक प्रमुख नायक थे, तो ये कहाँ से थे? बिहार से थे।
अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कुंवर सिंह के खिलाफ, कुंवर सिंह जो है अंग्रेज़ों के खिलाफ शामिल हुए थे तो कहाँ से? आरा आरा में शामिल हो गए थे। पटना में अठारह सौ सत्तावन क्रांति के स्वतंत्रता संग्राम के नेता राजपूत कुंवर सिंह। असम में क्रांति का नेता कौन था? दीवान मनीराम दत्त थे। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का बिहार में पंद्रह जुलाई अठारह सौ सत्तावन से बीस जनवरी अठारह सौ अट्ठावन तक केंद्र कौन रहा था? तो जगदीशपुर रहा था। जगदीशपुर का वह व्यक्ति जिसे वही क्रांतिकारियों का नेतृत्व किसने किया? कुंवर सिंह ने। और जगदीशपुर के राजा थे कुंवर सिंह। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों व जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित करने वाला कौन था? आउवा के ठाकुर कुशल सिंह। अजमेर, जयपुर, नीमच तथा आउवा में से राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र कौन नहीं था इनमें से? तो जयपुर इनमें से केंद्र नहीं था, बाकी सारे केंद्र रहे थे। चंद्रशेखर आजाद, रामप्रसाद बिस्मिल, शहादत खान और माखन लाल चतुर्वेदी में से अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों से संघर्ष किसने नहीं किया था? तो शहादत खान ने। अंग्रेजों से अच्छा पूछा गया कि इसमें संघर्ष किया था, तो शहादत खान जो थे इन्होंने संघर्ष किया था, बाकी जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से जुड़े हुए व्यक्ति नहीं है। मौलवी अहमदुल्लाह खां, महमूदुल्लाह शाह, मौलवी इमदादुल्लाह, मौलाना फजले हक खैराबादी तथा नवाब लियाकत अली में से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन जो था वो कौन था? मौलवी अहमदुल्ला शाह। तो विद्रोह को देखने वाले उर्दू कवि मिर्ज़ा गालिब थे और इनका मूल निवास क्या था? आगरा था। तो आज़ादी की पहली लड़ाई अठारह सौ सत्तावन में भाग नहीं लिया था, भगत सिंह ने नहीं लिया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बेगम हजरत महल, कुंवर सिंह, ऊधम सिंह तथा मौलवी अहमदुल्ला शाह में से इसमें से कौन शामिल नहीं था इस क्रांति में? तो ऊधम सिंह जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में सम्मिलित नहीं थे। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता करने वाला राजवंश कौन था? तो ग्वालियर के जो सिंधिया थे, इन लोगों ने सबसे ज़्यादा अंग्रेजों की सहायता की थी। भारत में शिक्षित वर्ग ने क्या किया था? तटस्थता बनाए रखी थी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से। खेतीहर, मजदूर, शाहूकार, कृषक तथा जमींदारों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग किसने नहीं लिया? तो साहूकार और जमींदार जो थे वो तटस्थ रहे थे। झांसी, चित्तौड़, जगदीशपुर तथा लखनऊ में से वह क्षेत्र जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं हुआ था, तो चित्तौड़ इससे प्रभावित नहीं हुआ था। बिहार के दानापुर, पटना, आरा, मुजफ्फरपुर, मुंगेर में से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से अप्रभावित भाग कौन सा था? तो मुंगेर इससे अप्रभावित भाग रहा था। अब देख लेते तो वक्त खां दिल्ली से संबंधित थे, मौलवी अहमदुल्ला अवध से, कुंवर सिंह आरा से और नाना साहब कानपुर, बेगम जीनत महल दिल्ली से संबंधित थी।
झांसी से क्रांति में शामिल थी रानी लक्ष्मीबाई, लखनऊ से बेगम हजरत महल, कानपुर से अजीमुल्ला खां, फैजाबाद से मौलवी अहमद शाह यानी महमद महमदुल्ला शाह, इनको अहमदुल्ला शाह भी बोला जाता है। क्रांतिकारियों के नाम और उनके स्थान हम लोग देख लेते हैं। तो नाना साहेब कानपुर से थे, नवाब हामिद अली खां दिल्ली से, मौलवी अहमदुल्ला लखनऊ से, मनीराम दीवान असम से संबद्ध थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय बैरकपुर में ब्रिटिश कमांडिंग ऑफिसर कौन था? जॉन बेनेट हैरसे। अठारह सौ सत्तावन में इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय किसने बनाया था? लॉर्ड कैनिंग ने। और उस समय प्रधानमंत्री ब्रिटिश के कौन थे? विस्कॉन्ट पामस्टन थे। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः असफल रहा था। किस कारण? किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी के कारण जो है ये असफल रहा था। अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम असफल हुआ था। क्यों हुआ था? क्योंकि भारतीय सिपाहियों में उद्देश्य एवं एकता की कमी थी और प्रायः भारतीय राजाओं ने ब्रिटिश सरकार का साथ दिया था और ब्रिटिश सिपाही कहीं अच्छे सज्जित एवं संगठित भी थे। अंग्रेज राजपूत राज्यों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में सफल रहे थे। क्यों? क्योंकि स्थानीय शासकों ने जो है क्रांतिकारियों का साथ नहीं दिया था। General John Nicholson, general Neill, major general Havelock तथा सर हेनरी लॉरेंस में से वह ब्रिटिश अधिकारी जिन्होंने लखनऊ में अपना जीवन खोया था। तो इनमें से कौन था? तो किसने किसने खोया था? जनरल नील, मेजर हैवलॉक और हेनरी लॉरेंस ने यहाँ पर अपना जीवन खोया था। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम ब्रिटिश सरकार से स्वतंत्रता प्राप्त करने में असफल रहा था, बिल्कुल ठीक है। और बहादुर शाह जफर के नेतृत्व में को जो है जन सहयोग नहीं मिला और अधिकांश महत्वपूर्ण रियासतों को उसके शासक, रियासतों के शासक उनका साथ देने में कतरा गए थे। तो दोनों ही स्टेटमेंट सही और कारण भी बिल्कुल सही दिया हुआ है, तो दोनों ही सही हो जाएंगे यहाँ पे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा किसने दी थी? तो सर जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर जो थे, इन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी थी। वह आधुनिक भारतीय इतिहासकार है जिसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा, तो बी डी सावरकर ने यह कहा था। भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार कौन था? तो एस एन सेन जो है इसके सरकारी इतिहासकार थे। भारतीय भाषा में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के कारणों पर लिखने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो सैयद अहमद खां थे। तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न प्रथम न राष्ट्रीय न ही स्वतंत्रता संग्राम था। तो ये स्टेटमेंट किसकी थी? आर सी मजूमदार की। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में सही अवधारणा है क्या कि इसने जो है भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की शासन प्रणाली को मतप्राय बना दिया था।
महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा की, कब की थी? तो एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को इन्होंने घोषणा की थी। साम्राज्ञी विक्टोरिया ने अठारह सौ अट्ठावन की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीज़ें दिए जाने का आश्वासन दिया था और वह आश्वासन जिसे ब्रिटिश शासन ने पूरा किया, तो इन्होंने क्या किया था कि जो रियासतों को हड़पने की नीति थी वो इन्होंने समाप्त कर दी थी। महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा अठारह सौ अट्ठावन में जो हुई थी उसका उद्देश्य क्या था? उसका उद्देश्य था कि भारतीय राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने के किसी भी विचार का परित्याग करना तथा भारतीय प्रशासन को सीधे जो है ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत रखना था। पब्लिक सर्विस आयोग, पील आयोग, हंटर आयोग तथा साइमन कमीशन में से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित कौन था? तो पील आयोग जो था वो भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित था। अठारह सौ अट्ठावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का चयन कहाँ से किया? तो गोरखा, सिख और पंजाबी उत्तर प्रदेश से, पंजाबी उत्तर प्रांत से किया था। अगला जो हमारा चैप्टर है अन्य जन आंदोलन हम लोग देख लेते हैं। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के ठीक बाद बंगाल में संन्यासी विद्रोह, संताल विद्रोह, नील उपद्रव तथा पाबना उपद्रव में से विप्लव कौन सा हुआ था? तो सबसे पहले हुआ था अठारह सौ सत्तावन के बाद में नील उपद्रव। नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन है? तो ये थे दीन बंधु मित्र। वंदे मातरम गीत लिखा है किसने? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। आनंद मठ उपन्यास की कथा वस्तु क्या है? तो संन्यासी विद्रोह पर यह आधारित है। वह विद्रोह जिसका उल्लेख बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने उपन्यास आनंद मठ में करके प्रसिद्ध किया, किसको? संन्यासी विद्रोह को। मुंगेर के वरहिया ताल विरोध का उद्देश्य था जो वहाँ पर बकास्त भूमि की वापसी की जो मांग थी उसको लेकर विरोध था। लाहौर, पटना, अमृतसर तथा पुणे में से उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान होने वाले बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र क्या था? तो उसका मुख्य केंद्र था पटना। कूका आंदोलन को संगठित किया था किसने? गुरु राम सिंह ने। पागलपंथी विद्रोह जो है वस्तुतः एक विद्रोह था किसका? गारो जनजाति का। पागलपंथ की स्थापना की थी किसने? करमशाह ने की थी। और फराइजी विद्रोह के नेता कौन थे? तो दादू मियाँ थे। फराजी जो थे वो क्या थे? हाजी शरीयतुल्लाह के अनुयायी थे। फराजी आंदोलन प्रारंभ किया था किसने? हाजी शरीयतुल्लाह ने। वेलु थम्पी ने अंग्रेजों के विरुद्ध आंदोलन का नेतृत्व कहाँ पर किया था? केरल में किया था। महाराष्ट्र में रामोशी कृषक जत्था स्थापित किया था किसने? वासुदेव बलवंत फड़के ने। रामोशी विद्रोह सही रूप में जिस भौगोलिक इलाके में हुआ था तो कहाँ पर हुआ था? पश्चिमी घाट में। गडकरी विद्रोह का केंद्र क्या था? कोल्हापुर था।
मानव बलि प्रथा तथा निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनजाति का नाम क्या था? खोंड जनजाति था। कोल विद्रोह 1831-32 में हुआ था और इसका नेतृत्व किसने किया था? बुद्धो भगत ने। वगैरह विद्रोह कहाँ पर हुआ था? बड़ौदा में हुआ था। ब्रिट आगे बात करते हैं कि ब्रिटिश औपनिवेशिक व्यवस्था के विरुद्ध अठारह सौ सत्तावन से पूर्व में भारत के विभिन्न भागों में विद्रोहों की जो सही घटना का क्रम हम लोग देख लेते थे तो बंगाल का सिपाही विद्रोह कब हुआ था? सत्रह में। बेल्लोर का सिपाही विद्रोह 1806 में, कच्छ का विद्रोह 1819 से 31 के बीच में, कोल विद्रोह इकतीस बत्तीस में, संथाल विद्रोह हुआ था अठारह सौ पचपन छप्पन में। बेल्लोर के विद्रोह के समय बंगाल का गवर्नर कौन था? तो सर जॉर्ज बार्लो उस समय बंगाल का गवर्नर था। बिहार, पंजाब, सिंध, काठियावाड़ में से वह क्षेत्र जिसमें आदिवासियों ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह किया था तो कौन था? बिहार था। संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन छप्पन में हुआ था। इसका नेतृत्व किसने किया था? सिंधु, कानू और चांद भैरव ने। 1855 ईस्वी में संथालों ने जिस अंग्रेज कमांडर को हराया था तो उसका क्या नाम था? मेजर मेजर बारो। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के संथाल हूल के संदर्भ में सही कथन देख लेते तो भागलपुर के पास मेजर बारो संथालों से लड़ाई में हार गए थे। गोको गोटा गोंडा और एक महत्वपूर्ण नेता थे। महा, महाजन दीनदयाल राय भी एक महत्वपूर्ण नेता थे। संथाल विद्रोह के शांत हो जाने के बाद में औपनिवेशिक शासन द्वारा किए गए उपाय क्या क्या थे? तो जब संथाल विद्रोह समाप्त हो गया था तो उसके बाद में हुआ था कि संथाल परगना नामक राज्य क्षेत्रों का सृजन किया गया और किसी संथाल का गैर संथाल को भूमि अंतरण करना गैर कानूनी कर दिया गया था। मतलब कि अब कोई भी एक संथाल दूसरे संथाल को ही अपनी भूमि आ, मतलब कि दे सकता था और किसी गैर संथाल को नहीं मिलेगी। भील विद्रोह, कोल विद्रोह, रंपा विद्रोह तथा संथाल विद्रोह में से वह घटना जो महाराष्ट्र में घटित हुई, तो भील विद्रोह जो है महाराष्ट्र में हुआ था। मेवाड़, बांगड़ और पास के क्षेत्रों में भीलों में सामाजिक सुधार के लिए लसोड़िया आंदोलन का सूत्रपात किसने किया था? गोविंद गिरी ने किया था। उलगुलन विद्रोह किससे जुड़ा है? बिरसा मुंडा से। मुंडा विद्रोह के नेता बिरसा मुंडा थे। जिस आदिवासी नेता को जगत पिता कहा जाता है तो किसको कहा जाता है? बिरसा मुंडा को। मुंडाओं ने विद्रोह कब किया था? 1899 से 1900 के बीच में। बिरसा मुंडा को सोते हुए पकड़ा गया कब? 3 मार्च 1900 ईस्वी को। बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र क्या था? रांची था। जनजातीय लोगों के संबंध में आदिवासी शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो ठक्कर बापा ने किया था।
भारत में 19वीं शताब्दी के जनजातीय विद्रोह के लिए साझा कारण मुहैया कराने वाला तत्व था तो क्या था? जनजातीय समुदायों की प्राचीन भूमि संबंधी व्यवस्था का संपूर्ण विदारण। हौज विद्रोह हुआ था कब? 1820 से। किसके दौरान? खैरवार आंदोलन, आदिवासी आंदोलन 1874 में हुआ था। संभलपुर के अनेक ब्रिटिश विरोधी विद्रोहों का नेता कौन था? सुरेंद्र शाही था। नील विद्रोह, संथाल विद्रोह, दक्कन के दंगे तथा सिपाही विद्रोह का सही कालानुक्रम देख लेते तो सबसे पहले हुआ था संताल विद्रोह, उसके बाद में सिपाही विद्रोह, फिर हुआ था नील विद्रोह, उसके बाद में लास्ट में हुआ था दक्कन के दंगे। मैचिंग का क्वेश्चन हम लोग देख लेते तो मोपला विद्रोह केरल में हुआ था, पावना विद्रोह बंगाल में, एका आंदोलन अवध में हुआ था, बिरसा मुंडा का विद्रोह बिहार में हुआ था। 1921 का मोपला विद्रोह जो है केरल में हुआ था। आगे बढ़ते हैं कि बैरकपुर विद्रोह नवंबर 1824 में हुआ था, बहरामपुर विद्रोह फरवरी अठारह सत्तावन में हुआ था, संथाल विद्रोह 1855 से छप्पन के मध्य, वेल्लोर विद्रोह जुलाई 1806 को हुआ था, नील क्रांति अठारह सौ उनसठ से 60 के बीच में हुई थी, दक्कन के दंगे 1875 में हुए थे। पावना विद्रोह 1873 से पचासी के मध्य हुआ था, एका विद्रोह 1922 में, ताना भगत आंदोलन 1914 में हुआ था, तेभागा आंदोलन उन्नीस में हुआ था, रंपा विद्रोह अठारह सौ उन्यासी और अस्सी में हुआ था, जयंतिया विद्रोह 1860 से तिरसठ के मध्य, अहोम विद्रोह 1828 में, कोल विद्रोह हुआ था 1831 से 32 के मध्य, कूका विद्रोह 1840 से बहत्तर के मध्य ये चलता रहा था। और जो है कुकी विद्रोह 1917 से 1919 के बीच में, कोली विद्रोह सत्रह सौ चौरासी से पचासी के मध्य, चुआर विद्रोह सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी को हुआ था। कूका विद्रोह पंजाब में हुआ था, कोली विद्रोह महाराष्ट्र में हुआ था, चुआर विद्रोह पश्चिम बंगाल में हुआ था और कुकी विद्रोह त्रिपुरा में हुआ था। अहोम जो है गोमधर कुंवर के नेतृत्व में विद्रोह हुआ था और ताना भगत जो है जतरा भगत के नेतृत्व में हुआ था। एका आंदोलन का प्रारंभ किया गया था कि कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के हरदोई, बाराबंकी, बहराइचपुर, सीतापुर आदि स्थानों के किसानों के द्वारा किया गया था एका आंदोलन। अंग्रेजों के विरुद्ध भीलों के द्वारा क्रांति प्रारंभ की गई थी तो कहाँ पर? मध्य प्रदेश एवं महाराष्ट्र में। ताना भगत आंदोलन जतरा उरांव ने प्रारंभ किया था वर्ष 1914 में। तेभागा आंदोलन 1946 में बंगाल में आरंभ हुआ था किसान सभा के नेतृत्व में। महात्मा गांधी एवं उनके विचारों से प्रभावित होने वाले प्रथम आदिवासी नेता कौन थे? तो वो थे जोड़ा नाग।
तो आज के लेक्चर में हम लोग बस इतना ही पढ़ेंगे। तो अगले वीडियो में जो हम लोग आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास से स्टार्ट करेंगे और आगे तक जाएंगे। तो उम्मीद है वीडियो आप लोगों को हाँ, जो है सहायता कर रहे होंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करिए और पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसी तरीके से आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके आप स्टार्टिंग से हिस्ट्री पढ़ सकते हैं और वहाँ पे मैंने एनवायरनमेंट भी इसी तरीके से कवर कराया, तो वो भी आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।